जब हम शोले फिल्म की बात करते हैं तो फिल्म में कुछ ऐसे सफल दृश्य थे जिन पर आज भी चर्चा रहती है। फिर चाहे वो धर्मेंद्र का टंकी पे चढ़ने वाला सीन हो, अमिताभ बच्चन का मौसी को समझाने वाला सीन हो या गब्बर सिंह के डायलॉग्स हों। इसी प्रकार से सत्या फिल्म में मनोज बाजपेयी की डायलॉग डिलीवरी हो, डीडीएलजे के बाऊजी वाले सीन्स हो, अक्षय कुमार का सूर्यवंशी में प्लेन पर लटकने वाला सीन हो, ये सब सीन इतने अच्छे बन पड़े थे कि हम इनकी चर्चा आज भी करते हैं। ऐसा ही एक बहुचर्चित सीन शूट किया गया है Kartik Aryan की आने वाली फिल्म Chandu champion के लिए। नॉर्मली एक फिल्म की चर्चा उसके टीजर आने के बाद होती है, ट्रेलर आने के बाद होती है या फिर कई बार फिल्म आने के बाद भी होती है अगर फिल्म अच्छी हो तो। लेकिन आने वाली फिल्म Chandu champion की चर्चा इसकी शूटिंग से ही शुरू हो गई है, क्योंकि इस बार कार्तिक ने एक ऐसा एक्शन सीक्वेंस फिल्माया है जो इस फिल्म का यूएसपी हो सकता है। Kartik Aryan की ये फिल्म एक स्पोर्ट्स ड्रामा फिल्म है जिसमें उनका एक आठ मिनट का वन टेक एक्शन शॉट फिल्माया गया है, जिसके कारण फिल्म रिलीज से पहले ही चर्चा में आ चुकी है। आठ मिनट लंबे इस एक्शन सीक्वेंस को कश्मीर में 9000 फीट की ऊंचाई पर शूट किया गया है और वो भी वन टेक शॉट। नॉर्मली हमने कई बार फिल्मों में लंबे one take shots देखे हैं, लेकिन ज़्यादातर ये वो सीन्स थे जिनमें डायलॉग्स रहे थे। तो वहाँ एक्टर की काबिलियत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जाता है कि उसने इतने लंबे डायलॉग्स न केवल याद किए बल्कि उनके उन्हें प्रॉपर एक्सप्रेशंस के साथ डिलीवर भी किए। लेकिन जब वन टेक में आठ मिनट लंबे एक्शन सीक्वेंस की बात हो तो ये काम एक एक्टर और डायरेक्टर के लिए बहुत मुश्किल हो जाता है। दूसरा कि यदि ऐसा शॉट नॉर्मल किसी जगह पर यानी सड़क या फैक्ट्री या किसी घर में होता तो भी एक बार को ईजी रहता, लेकिन अगर यही सीक्वेंस 9000 फीट की ऊंचाई पर हो तो ये अनबिलीवेबल ही लगता है। Kartik Aryan एक्टर अच्छे हैं, लेकिन इस बार वो हमें एक्शन अवतार में भी देखने को मिलने वाले हैं। जब लॉन्ग मोनोलॉग्स की बात आती है तब भी हमें कार्तिक ही याद आते हैं, जब उन्होंने प्यार का पंचनामा में पाँच मिनट लंबा डायलॉग एक फ्लो में बोल डाला था। लेकिन इस बार सिचुएशन अलग है। इस बार वो मुंह से नहीं बल्कि ये वन टेक शॉट एक्शन के रूप में हाथों से करेंगे। 9000 फीट की ऊंचाई पर अनेकों दूसरे फाइटर एक्टर्स के साथ वन टेक में एक्शन सीन करने के लिए किस लेवल की मेहनत लगी होगी, इसका अंदाज़ा आप खुद लगा सकते हैं। नॉर्मली कार्तिक अपनी ज़्यादातर फिल्मों में एक लवर बॉय की तरह देखने को मिले हैं, जिसमें वो एक नॉर्मल लड़के की तरह नजर आए, बट इस बार फिल्म की डिमांड ऐसी है कि वो एक फाइटर लुक में देखने को मिलने वाले हैं, जिसके लिए उन्होंने अच्छी खासी बॉडी बनाई है। तो नो डाउट कार्तिक के फैंस के लिए उनका ये नया अवतार सरप्राइजिंग रहेगा। फिल्म का डायरेक्शन किया है कबीर खान ने और ये फिल्म एक सच्ची घटना पर आधारित है, जो एक ऐसे इंसान की कहानी है जिसने हार मानने से इनकार कर दिया था। जब one take shots में किसी दृश्य को फिल्माना हो तो इसके लिए कई दिनों तक प्रैक्टिस की जाती है और अगर एक्शन सीक्वेंस हो तो दृश्य में दिख रहे सभी कलाकारों को सही ढंग से आठ मिनट तक परफॉर्म करना ज़रूरी रहता है। यदि एक भी एक्टर की टाइमिंग गलत हुई तो पूरा दृश्य दोबारा से शूट करना पड़ता है। तो let's see कि 9000 फीट की ऊंचाई पर शूट किया ये आठ मिनट का वन टेक एक्शन सीन पर्दे पर कैसा लगता है। फिल्म को साजिद नाडियाडवाला के साथ कबीर खान ने प्रोड्यूस किया है। फिल्म अगले साल 14 जून को रिलीज के लिए तैयार है। Have a nice day.